हैदराबाद के साउथ एशियन लिवर इंसिट्टूर्ड के साथ मिलकर वोकाट अस्पतार में माहने भर में लिवर ट्रांस्प्लांट शुरू किया जाएगा मंगलवार से प्रमहारूग्न विभाग शुरू होगा यह जानकारी हैदराबाद के साउथ एशियन लिवर इंसिटूट के डॉक्टर टॉम चेरियन ने पत्रपरीशिद में दी देने के लिए तो हम सोच रहे हैं नागपूर इतना बड़ा जगा है इतना जोग्रफी कवर करता है विदरबा में मगर अभी तक एक्सेलेंट आउटकम्स लिवर ऑपरेशन से चेहिए वो इधर हम लेके आना आ जाता हूँ South Asian Liver Institute Hyderabad में 270-280 transplants कर चुका है 85-90% success rate के साथ वो सेम सक्सेस रेट अभी वो काट के साथ हम नागपूर में करने जाता हूँ वो काट को बहुत अच्छा रेपूटेशन है इदर अलरीड यू नो बहुत लोग को किड्नी ट्रांस्प्लांट में लोग तो सेम वे लिवर डिसीस के लिए हम करने जाते हैं वो बहुत लोग विदर रेजन में लिवर डिसीस के साथ सफर हो रहा है और उसको पर्मनेंट क्योर नागपूर अभी तक लिवर ट्रांस्प्लांट जैसा इतना अच्छा आच्छा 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 इतना अच्छा ओट्प्लांट के बाद दूसरा खुच्छा ट्रांस के लिए अगर सिरोसिस हो चुका है तो हम केरफुली देखते हैं सब पेशिंस को ट्रांस्प्लांट के बिना दूसरा रास्ता है क्या नाय करको देखने के लिए अगर दूसरा रास्ता नाय है तो ट्रांस्प्लांट के जैसा इतना अच्छा आच्छा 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 आ इन नागपूर, I worked for 17 years, मैं 17 years in London में काम किया है, King's College London में, Europe का Best Liver Institute, वो उदर मैं क्या-क्या सिखा है, वो इदर नागपूर में यूटलेस करने के लिए जानता हूं. कितने दीन लग सकते हैं यहां स्टार्ट करने के लिए अब ही हम कल स्टार्ट कर रहे हैं, हम यह तीन-चार मैने से हम प्लान कर रहे हैं, हमारा टीम को हम सेट कर रहे हैं, लिवर, ICU हम सेट कर रहे हैं, अपरेशन थीयाटर हम रेडी कर रहे हैं, अभी सब चीज रेडी है, तो कल से हम स्टार्ट कर रहे हैं.